अगर आप Ms Marvel का ट्रेलर देखने के बाद थोड़ा अंडरवेल्म्ड है तो आप ये वीडियो देखें, आपकी एक्साइटमेंट में ज़रूर इजाफा होगा, स्पेशली अगर आप पाकिस्तान से हैं। मुझे आज भी याद है कि आज से सात आठ साल पहले जब मैंने साइनफेल्ड देखा था, जिसमें बाबू भट्ट का कैरेक्टर था जो कि पाकिस्तान से था, उसको देखकर मुझे बड़ा मजा आता था। तो इसी तरह आज के दौर में कमाला का जो कैरेक्टर है उससे शायद मैं तो इतना रिलेट ना कर पाऊँ, लेकिन जो यंगर ऑडियंस है, जो टीनेजर्स हैं, चाहे वो पाकिस्तान में हो चाहे वो अमेरिका में हो, जो पाकिस्तान से गए हैं, वो शायद मेरे से ज्यादा उससे रिलेट कर पाए। इसके अलावा एक चीज मैंने नोटिस की है जो मैंने अपनी आंखों से अगर ना देखी होती तो मैं ये बात ना करता, कि कुछ लोग इस कैरेक्टर को सिर्फ इसलिए हेट कर रहे हैं कि ये कैरेक्टर पाकिस्तानी है और इसका ओरिजिन जो है वो जाके पाकिस्तान से मिलता है। तो उन लोगों के लिए मैं सिर्फ एक ही बात कहूंगा कि बड़े अफसोस की बात है कि अगर कोई ऐसी छोटी सोच रखता है। अगर आपका गुस्सा सिर्फ इस बात पर होता कि उन्होंने उसका इनह्यूमन वाला ओरिजिन चेंज कर दिया है या उस एक्टर की जो रिजेम्बलेंस है वो कॉमिक वाले कैरेक्टर से नहीं मिलती इतनी ज्यादा, तो फिर समझ में भी आता, क्योंकि आप एज ए फैन देख रहे हैं इस चीज को। क्योंकि मेरा खुद का दोस्त है जो कि मार्वल का बहुत बड़ा फैन है, वो भी थोड़ा गुस्सा कर रहा था कि यार इन्होंने इनह्यूमन वाला ओरिजिन जो चेंज करके अच्छा नहीं किया। लेकिन एक बहुत बड़ी तादाद वो भी है जो इस कैरेक्टर को सपोर्ट कर रही है। वो नहीं देख रहे कि उसकी नेशनैलिटी क्या है या उसका रिलीजन क्या है, वो एज ए एमसीयू फैन देख रहे हैं, जो कि बहुत अच्छी बात है। अब डिज्नी के ट्रैक रिकॉर्ड की वजह से मुझे खुद इतनी ज्यादा उम्मीद नहीं है इससे, लेकिन फिर भी बिला वजह का हेट करना तो जस्टिफाइड नहीं है। खैर आज की वीडियो पर आते हैं, जिसमें मैं आज Ms Marvel की 2015-16 में रिलीज होने वाली कॉमिक बुक का इशू नंबर 12 कवर करूंगा, जिसमें वो कराची का विजिट करने आती है। हमारी कहानी का आगाज न्यू जर्सी के एक एयरपोर्ट से होता है, जहां एक ऑफिसर रैंडमली कमाला खान को साइड पर करके उसकी तलाशी लेना स्टार्ट कर देती है। जब उसे कुछ नहीं मिलता तो वो उसे उसका पासपोर्ट देकर रवाना करती है। ये कहानी है कमाला की पहली दफा पाकिस्तान विजिट की, क्योंकि पहली दफा उसको उसके पेरेंट्स से अकेले इतनी दूर जाने की इजाजत मिली है। अब इस बात के 21 घंटों बाद कमाला का जहाज जिन्ना एयरपोर्ट पर लैंड करता है, जहां उतरकर उसे लगता है कि शायद उसे कोई लेने नहीं आएगा, लेकिन वो ये देखकर हैरान रह जाती है कि पूरा का पूरा खानदान उसे लेने आ गया है एयरपोर्ट पर। उसकी नानी सबसे पहले उसे आकर गले लगाती है और कहती है, ओ मेरी बच्ची देखो कितनी बड़ी हो गई है। उसकी खाला उससे पूछती है, अरे इतनी गर्मी में इतनी मोटी जैकेट पहनी हुई है तुमने। उसके अंकल उसका बैग पकड़कर कहते हैं, लाओ बेटा ये मुझे दे दो। और कमाला दिल में सोचती है कि नानी अम्मा की खास बात यह है कि आप चाहे जितने मर्जी दूर रहते हो, लेकिन वो कभी भी आपको अपने से दूर नहीं मानती। इसके बाद हम उनका कराची में घर देखते हैं, जहां वो जब नौ दस साल की थी तब आई थी। इस घर में नानी के बच्चे आगे उनके बच्चे आगे उनके बच्चे रहते हैं, यानी ये एक बहुत बड़ा ज्वाइंट खानदान है। उसके अंकल घर में उसका सामान ऊपर वाले कमरे की तरफ लेकर जा रहे हैं और अपनी बेगम को आवाज देकर कह रहे हैं, अरे जमीला कहाँ हो तुम, वही अमेरिका वाली लड़की आ गई, मैं उसका सामान ऊपर लेके जा रही हूँ। उसका सामान रूम में पहुंचने के बाद उसकी नानी रूम में आती है और उसे बताती है कि ये तुम्हारी अम्मी का कमरा था और अब पूरे एक महीने के लिए तुम्हारा कमरा है। इसके बाद नानी उसे गले लगाती है और उसको फ्रेश होकर आराम करने का कहती है। तो कमाला अलमारी में पड़े हुए कपड़ों में से कोई ढूंढ रही है पहनने के लिए कि तभी उसको बाहर से कुछ आवाजें आती हैं, जिसमें कोई लड़का कह रहा है कि ले ये क्या बात हुई, मैं अपना सारा सामान क्यों उस कमरे से बाहर निकालूं? तो ये बहस सुनकर कमाला बाहर जाती है, जहां एक लड़का उसके अंकल से बात कर रहा था। तो वो कमाला को देखकर शर्मा जाता है। वो कमाला को बताता है कि ये मेरा कमरा था ना, लेकिन कोई बात नहीं। तो कमाला कहती है टेक्निकली ये मेरी अम्मी का कमरा था तुमसे भी पहले, खैर तुम हो कौन, क्या हम रिश्तेदार हैं? तो वो बताता है कि रिश्तेदार तो नहीं, लेकिन तुम्हारी अम्मी मेरी अम्मी की बड़ी अच्छी दोस्त थी और वो दोनों इकट्ठे पढ़ती थी। खैर मेरा नाम करीम है। अभी वो लोग खड़े गप्पे मार रहे थे कि नीचे से आवाज आती है, तौबा तौबा करीम, कपड़े तो ढंग के पहन लो मेहमान के सामने, ये लड़का मेरी नाक कटाने का कोई मौका नहीं हाथ से जाने देता। तो ये सुनकर करीम थोड़ा शर्मिंदा होता है और वहां से गायब होने की कोशिश करता है और ये सब देखकर कमाला हंसने लगती है। इसके बाद कमाला चेंज करके नीचे आती है, जहां सब शाम की चाय के लिए इकट्ठे हुए हैं और वहां बच्चे छुपन छुपाई खेल रहे हैं। उसकी नानी पूछती है कि कमाला आने में कोई परेशानी तो नहीं हुई और यहाँ आके कैसा फील हो रहा है? कमाला कहती है अमेरिका में सब मुझे पाकिस्तानी कहते हैं और पाकिस्तान में आओ तो सब मुझे अमेरिकन कहते हैं। तो नानी कहती है जो लोग ऐसा सोचते हैं वो उनकी सोच है, लेकिन तुम कभी इस चीज को अपने पर हावी होने ना दो। उनकी इसी बातों के दौरान बाहर एक धमाका होता है। कमाला पूछती है ये क्या था? तो करीम जवाब देता है ये टैंकर माफिया है, आए दिन पानी की पाइपलाइन को उड़ा देते हैं ताकि लोग सिर्फ उनके टैंकर से ही पानी खरीदें। अब जो लोग कराची में रहते हैं वो इस चीज से टोटली रिलेट कर सकेंगे कि वहां पानी का कितना इशू है और टैंकर माफिया ने किस तरह उनका जीना हराम किया हुआ है। इस चीज को हमने भावेश जोशी सुपर हीरो मूवी में भी देखा था। खैर इसके अगले दिन कमाला सुबह जल्दी उठती है, नमाज पढ़ती है और कराची घूमने के लिए निकल जाती है। और घूमते घूमते वो सी व्यू पर भी जाते हैं, जहां पर वो घुड़सवारी करते हैं और वहां पर एक बंदा उनसे 300 का कहकर 3 टार्जन मांग लेता है, लेकिन वो उसे 3 टार्जन नहीं देती। जो पाकिस्तान से हैं वो ये जोक समझ गए होंगे और जो नहीं समझे वो गूगल कर सकते हैं इस चीज को। इसके बाद वो रात को आकर डायरी में ये सब चीजें लिखती है कि उसने दिन में क्या क्या किया। अभी वो डायरी लिख ही रही थी कि तभी टैंकर माफिया एक और पानी की पाइपलाइन धमाके से उड़ा देती है। कमाला और करीम बैल्कनी पर आकर देखते हैं कि ये सब क्या हो रहा है। तो वहां पर करीम काफी दुखी दिखाई देता है और कहता है करप्शन इस शहर को निचोड़ कर खा गई है और सबने इस शहर को इन जैसे भेड़ियों के रहमो करम पर छोड़ दिया हमें। लोग इस शहर को छोड़ छोड़कर दूसरी जगह शिफ्ट हो रहे हैं। अगर सब ये शहर छोड़कर चले जाएंगे तो इस शहर को ठीक कौन करेगा। उनकी बातों के बाद जब कमाला करीम को अंदर जाता हुआ देखती है तो कहती है लगता है मुझे ही कुछ करना पड़ेगा, और वो अपने दुपट्टे का नकाब बनाती है और हीरो पोज मारती है। इसके बाद वो लंबे लंबे जंप मारकर उन लोगों के पीछे जाती है जो ये धमाका करके भाग रहे हैं। अब वो किस तरह उनको ढूंढती है और किस तरह उसे पता चलता है उन डिटेल्स में मैं यहाँ नहीं जा रहा। खैर वो लोग एक ट्रक में वहां से भाग रहे होते हैं कि तभी उनको अपने ट्रक पर एक आवाज सुनाई देती है। तो उनमें से एक पूछता है अरे उस्ताद ये किस चीज की आवाज थी? तो कमाला अपने बड़े बड़े हाथों से उनमें से दो लोगों को दबोच लेती है और ट्रक से बाहर खींचती है, जिससे उस ट्रक का एक्सीडेंट हो जाता है। और तीसरा ड्राइविंग सीट से बाहर निकलते हुए पूछता है अब तुम कौन हो?
तो वो कहती है मैं Ms Marvel हूँ, और तभी उन पर कोई चाकुओं से हमला करता है। तो उनमें से वो शख्स फिर कहता है अरे उस्ताद ये चक्कू पहलवान फिर से आ गया। और तभी हमें वहां पर कराची का विजिलेंटी दिखाई देता है, जिसको देखकर कमाला पूछती है तुम कौन हो? तो वो कहता है मेरा नाम है लाल खंजर, जिसको इंग्लिश में हम कहेंगे रेड डैगर। मेरा छोड़ो, तुम बताओ तुम कौन हो और तुम मेरे काम में क्यों दखल दे रही हो? कराची मेरा शहर है और इस इलाके को मैं प्रोटेक्ट करता हूँ। Ms Marvel ये सब देखकर उससे अपोलोजाइज करती है कि उसे नहीं पता था कि यहाँ पर भी हीरो है कोई। तो रेड डैगर उसे कहता है कि तुम फिरंगी लग रही हो मुझे, खैर इसलिए मैं तुम्हें जाने देता हूँ, लेकिन नेक्स्ट टाइम लोकल हीरोज के साथ चेक कर लेना पहले ऐसा कुछ काम करने से पहले। Ms Marvel हैरानी से पूछती है तुम्हें किसने कहा मैं फिरंगी हूँ? वो कहता है तुम्हारे एक्सेंट से पता चल रहा है मुझे। इसके बाद वो दोनों एक दूसरे को गुड बाय कहते हैं और अपने अपने रास्ते चले जाते हैं। इसके बाद वो कुछ अरसा वहां रुकती है जहां उसने काफी न्यू दोस्त भी बनाए, जिनमें एक करीम भी था। और इस तफरी के बाद वो वापस अमेरिका चले जाती है और यहाँ पर ये स्टोरी एंड हो जाती है। अच्छा, अब ये एक ही इशू था उस सीरीज में जिसमें वो पाकिस्तान विजिट करती है, तो इससे आगे इसकी सीरीज नहीं चलेगी, ये बस एक ही इशू था जिसको मैं चाह रहा था कि आप लोगों तक पहुंचाऊं, जिसमें हमने लाल खंजर को देखा, जिसको मुझे उम्मीद है कि Ms Marvel में वो रेड डैगर ही कहेंगे, लेकिन अगर लाल खंजर कहे तो ज्यादा मजा आएगा। और इसको हमने Ms Marvel के ट्रेलर में भी देखा था कि जब उसकी और Ms Marvel की फाइट हो रही है, अब वो फाइट भी इसी वजह से शायद हो रही हो कि वो उन टैंकर माफिया के पीछे जाती है और ये भी वहां पर पहुंच जाता है, तो इनके दरमियान थोड़ी सी मिसअंडरस्टैंडिंग होती है जिससे इनकी आपस में फाइट हो जाती है, वरना ये है आपस में दोस्ती। इसके अलावा एक और शॉर्ट वीडियो पर मैं काम कर रहा हूँ जिसमें मैं इसके विलन्स के बारे में बात करूंगा कि Ms Marvel के विलन्स कौन कौन से हैं और उनमें से कौन सा हमें इस टीवी शो में देखने को मिलेगा। खैर उम्मीद है आप लोगों ने इस वीडियो को एंजॉय किया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब जरूर करें। बाकी खुश रहें, खुश रखें। अल्लाह हाफिज़।